हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, INDIAN RAILWAYS के अंदर इन दिनों एक और नया scam स्टार्ट हुआ है एंड पूरी video देखने के बाद आप मुझे कमेंट्स में बताना कि ये एक scam है या नहीं, बट मेरी नज़र में है और इसलिए मैं इस video को जो है आप लोगों के सामने पेश कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों, इन दिनों INDIAN RAILWAYS जो है ज़बरदस्ती लोगों को थर्ड एसी से थर्ड एसी इकोनॉमी कोच के अंदर जो है शिफ्ट कर रहा है। एंड हम सबको पता है कि थर्ड एसी इकोनॉमी कोचेज जो हैं वो कितने बेकार क्वालिटी के कोचेज हैं इन टर्म्स ऑफ कंफर्ट। उन कोचेज में कंफर्ट बिल्कुल भी नहीं है एंड एसी क्लास में ट्रैवल करना इस आज भी इंडिया में एक लग्जरी सी मानी जाती है, मतलब सेमी लग्जरी सी मानी जाती है। उन कोचेज में ट्रैवल करने में वो लग्जरी कहीं से कहीं तक भी फील नहीं होती, ऐसा लगता है कि आप एक स्लीपर क्लास में ही सफर कर रहे हैं। एंड मैं आपकी जानकारी के लिए आपको बताना चाहूँगा कि INDIAN RAILWAYS एक वादे से थर्ड एसी इकोनॉमी कोचेज को लेकर के आया था और वो वादा था कि हम आपको स्लीपर के फेयर से थोड़ा सा ज़्यादा लेकर के एसी में सफ़र कराएंगे, बेसिकली सस्ते में एसी का सफ़र जो किया जाएगा। लेकिन थर्ड एसी इकोनॉमी कोचेज का जो किराया है वो ऑलमोस्ट इक्वल है दोस्तों आपके थर्ड एसी के कंपेरिजन में। उदाहरण के तौर पे समझते हैं, एक ट्रेन है मुंबई दुरंतो, नई दिल्ली से मुंबई सेंट्रल के बीच में चलने वाली के बीच में चलने वाली नई दिल्ली दुरंतो, जिसका नंबर है ट्रिपल टू वन जीरो। ये दोस्तों पहली ऐसी दुरंतो मेरी नज़र में है जिसमें थर्ड एसी इकोनॉमी कोचेस को इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। एंड टू एंड अगर इसके थर्ड एसी का किराया मैं आपको बताऊं, डायनेमिक वगैरह सब कुछ आप हटा हटू दें अभी, तो बाईस सौ पचपन रुपये आपको जो है देने पड़ेंगे। लेकिन वहीं इस ट्रेन में अगर आप थर्ड एसी इकोनॉमी कोचेस में टिकट कराएंगे तो आपको इक्कीस सौ बीस रुपये देने पड़ेंगे। दोनों के बीच का जो डिफरेंस है दोस्तों वो है मात्र एक सौ पैंतीस रुपये। अब अगर आप किसी दुरंतो ट्रेन में चले जाएं और केटरिंग को ऑप्ट ना करें एंड सिर्फ केटर से ये कहें कि यार मुझे एक ब्रेकफास्ट ला के दे दो, मैं पे कर दूंगा, उसका बिल भी दोस्तों एक सौ पैंतीस रुपये से ज़्यादा आपको जो है देना पड़ेगा। ये बुरा हाल है। तो कहीं ना कहीं अपना प्रॉमिस जो है रेलवे इन कोचेस को लेकर के पूरा नहीं कर पाया, जिसके कारण से लोग इन कोचेस को पसंद नहीं कर रहे हैं। अब देखो Railways कर क्या रहा है, जब ये ज़बरदस्ती वाला मैटर क्या है, ये scam किस तरह से स्टार्ट हुआ है। देखो आपको पता है INDIAN RAILWAYS के अंदर जो ए आर पी है, यानी कि एडवांस रिजर्वेशन पीरियड है, वो वन ट्वेंटी डेज का चलता है। यानी कि आज जैसे समझ लो अभी मई चल रहा है तो मैं आज से चार महीने आगे की टिकट बुक कर सकता हूँ। तो मई, मई में चार महीने जोड़ें अगर तो जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, तो आप ये समझ लो आप अगस्त एंड तक की अभी टिकट बुक कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं आएगी। अब मैंने आज अपनी टिकट बुक कर दी, चार महीने बाद जब मेरी डेट ऑफ जर्नी मेरे पास आई तो इन Railways ने क्या करा कि उस ट्रेन में, जिस ट्रेन में मैंने थर्ड एसी की टिकट कटवाई है, उस ट्रेन में Railways ने क्या करा, थर्ड एसी इकोनॉमी कोचेस भी एक्स्ट्रा लगा दिए और लगा दिए, या कुछ एसी के कोचेस हटा के उसमें जो है वो इंट्रोड्यूस कर दिए। अब रेलवे जबरदस्ती क्या कर रहा है कि लोगों को डाउनग्रेड मारा है थर्ड एसी से थर्ड एसी इकोनॉमी के अंदर, कि जबरदस्ती बिना कुछ बोले ये लो तुम यहाँ से यहाँ जाओ, यहाँ से यहाँ जाओ, जबरदस्ती। बदले में लोगों को चटनी का चटाई जा रही है कि जो डिफरेंस इन फेयर्स है ना वो आपको वापस कर दिया जाएगा, आईआरसीटीसी वापस आपके बैंक अकाउंट में आपको क्रेडिट कर देगी। अरे भैया वो वापस की जो अमाउंट आप दे रहे हो आपको खुद पता है ना कितनी सी है, एक सौ पैंतीस रुपये वापस करोगे आप दुरंतो के फेयर के अंदर, वो भी दिल्ली से लेकर मुंबई तक में सिर्फ एक सौ पैंतीस रुपये। एंड हर जगह का हिसाब किताब ऐसा ही है, कहीं कहीं तो दस दस बीस बीस रुपये का फर्क भी है दोस्तों third AC economy and third AC के अंदर। तो यहाँ पे वो जबरदस्ती लोगों को जो है शिफ्ट कर रहा है थर्ड एसी इकोनॉमी कोचेस के अंदर। देखो मैं हमें एक बात बोलना चाहूँगा इस video के अंदर आप लोगों से, यार जितना हो सके ना इस थर्ड एसी इकोनॉमी को ऑप्ट ना करो। क्यों? क्योंकि हमें थोड़ा सा ना यहाँ पे कहीं ना एक ना एक होना पड़ेगा इस थर्ड एसी इकोनॉमी कोच की डिमांड को कम करने के लिए, क्योंकि अगर आप लोग डिमांड कम करोगे, अगर आप लोग कोशिश करोगे डिमांड कम करने की, तो Railways डेफिनेटली इसके ऊपर काम करेगा। और जब रेलवे को बिल्कुल किसी कोच की डिमांड नहीं मिलेगी तो प्रोडक्शन भी उसकी जो है नहीं करेगा, क्योंकि अभी railways third AC economy coaches की प्रोडक्शन बहुत कर चुका है और उसको इतनी डिमांड नहीं दिख रही है, इसलिए वो इस टाइप के जो है स्टेप्स ले रहा है। एंड मैं यहाँ बैठा हूँ उन चीज़ों को काउंटर करवाने के लिए आप लोगों के साथ, हम मिलकर दोस्तों इन चीज़ों को जो है जरूर से काउंटर करेंगे। अभी जो रेलवे जो स्टेप ले रहा है ना, इसके ऊपर आप कोई लीगल एक्शन या अदर एक्शन जो है नहीं ले सकते, क्योंकि Railways आपसे कहीं ना कहीं एक्सेप्टेंस करवा रहा है आपकी। वो किस तरीके से करवा रहा है, देखिए आपका, आपका थर्ड एसी का जो टिकट है वो ऑटोमेटिकली डाउनग्रेड हो जाएगा थर्ड एसी इकोनॉमी के अंदर। एंड Railways ने ये कहा है कि हम आपको पहले ही नोटिफाई कर देंगे कि आपकी जो टिकट डाउनग्रेड हो गई है, अगर आप जाना ऑप्ट करते हो तो आप हमारी टर्म्स एंड कंडीशन से एग्री कर रहे हो, आप ये खुद एग्री कर रहे हो कि मैं उस थर्ड एसी इकोनॉमी कोच में सफ़र करने को तैयार हूँ। अब हमारे यहाँ भारत की विडंबना क्या है कि भैया एक तो चार चार महीने पहले टिकट बुक करानी पड़ती है, तब कहीं जाके ट्रेनों में सीटें मिलती है। तो अब जब मेरी डेट ऑफ जर्नी मेरे पास आएगी तो मैं डी ऑप्ट तो कर नहीं सकता, मतलब मैं अपनी जर्नी तो चेंज नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि मेरे पे कोई ऑप्शन नहीं बचेगा ना उस वक्त, तो उस वक्त तो मैं जाऊंगा ही जाऊंगा। तो जैसे ही आप लोग ऑप्ट करते हो जाने को लेकर के और आप खुद से कैंसिल नहीं कर रहे हो अपने टिकट को, तो Railways कहेगा, Railways कहता है कि आप मान जाते हो इसमें ट्रैवल करना, और जब आपने किसी चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ ठीक है मुझे इससे कोई आपत्ति नहीं है, तो आप कोर्ट में या किसी हाई अथॉरिटी के पास जाके ये बाद में नहीं बोल सकते कि जी अब तो मुझे इससे आपत्ति है, क्योंकि पहले तो आपने ट्रैवल कर लिया, पहले तो आपने वो सुख भोग लिया या वो सर्विस को भोग लिया, और उसके बाद आप कहो कि नहीं मुझे इसका रिफंड दो, तो वो तो नहीं हो सकता। तो Railways ने अपना अभी इस कन्वर्जन को लेकर के तो अपने आप को उसने वाटर टाइट कर लिया है। हम बस ये कर सकते हैं कि हम बस ये कर सकते हैं कि आने वाले वक्त में थर्ड एसी इकोनॉमी के अंदर टिकट वगैरह बुक ना करें। हाँ, एक चीज़ आप किस तरह से जो है बच सकते हो, अगर आप अभी टिकट बुक कर रहे हो, क्योंकि जुलाई एंड तक कहीं जाके जो एआरपी वाला सिस्टम है ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद ये कन्वर्जन नहीं होंगे। तो अगर आप अभी अपनी टिकट वगैरह बुक कर रहे हो तो आपको जो लास्ट के थर्ड एसी के कोचेज है ना उनको ऑप्ट नहीं करना है, क्योंकि Railways क्या कर रहा है, जो इकोनॉमी कोच से रिप्लेस मार रहा है वो पीछे के डब्बों को मार रहा है। जैसे समझो कि एक ट्रेन में बी वन से लेके बी सिक्स तक छः एक छः नॉर्मल थर्ड एसी के कोचेज हैं, Railways को रिप्लेस करना है थर्ड एसी इकोनॉमी से, वो पीछे के दो उठा करके रिप्लेस कर देगा। अब उस डब्बों में जिनकी बुकिंग होगी उनको जो है वो स्विच कर देगा इकोनॉमी के अंदर। तो मैं ये video क्यों बना रहा हूँ, क्योंकि ये एक आने वाली प्रलय की निशानी है दोस्तों। एंड हो सकता है आने वाले टाइम में आपको जो थर्ड एसी कोचेज है ना वो कंप्लीटली वाइप आउट हो जाए और उनकी जगह रिप्लेस हो जाए third AC economy coaches, and वो थर्ड एसी इकोनॉमी कोचेज बाद में आगे जाके स्लीपर को भी रिप्लेस कर दे। तो Railways यहाँ कहीं ना कहीं आपको फोर्स कर रहा है सेकंड एसी में जाने के लिए। देखो साफ है शब्दों में बताऊँ तुमको, ठीक है। चलो मेरे भाई, तो मैं इस video में फिलहाल इतना ही रखता हूँ। मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर आप लोगों की भर भर के कमेंट्स चाहिए इसके ऊपर, मस्त डिस्कशन पैनल चाहे ओपन करना पड़े कर देना, नीचे कमेंट्स के अंदर बढ़िया सी बातचीत करो और मस्त डिस्कशन करो कमेंट के अंदर कि आपको क्या लगता है रेलवे सही कर रहा है नहीं कर रहा है, scam है या फिर नहीं है। मैं Shubham Kumar अलविदा लेता हूँ आपसे इस video में। राधे राधे शुरू में कहना भूल गया था, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। राधे राधे।